ना घी, ना मावा, ना चीनी और ना ही गुड़। ढेर सारे protein, minerals, vitamins and iron से भरपूर ऐसे शक्तिवर्धक मिठाई की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसके सात दिनों के सेवन में ही आपके हीमोग्लोबिन की कमी और कैल्शियम की कमी दूर होगी, आपके शरीर में ताजगी स्फूर्ति आएगी और हड्डियों और जोड़ों के दर्द से छुटकारा मिलेगा। तो स्वागत है आप सबों का MOLLIE'S KITCHEN में। dates या जिसे खजूर के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ मैंने लिया है 300 ग्राम, जिसमें कि कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और मैग्नीशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और इसे नेचुरल sweetnener भी कहा जाता है। अब मैंने लिया है Roasted अनसॉल्टेड peanuts. ये मैंने मार्केट से परचेज़ किया था। आपके पास यदि Roasted peanuts ना हो तो आप उसे घर पे रोस्ट कर लें। ये लिया मैंने 200 ग्राम। ये हमारे हार्ट प्रॉब्लम और वेट लॉस में काफ़ी हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ ये प्रोटीन का अच्छा स्रोत माना गया है। इसमें fibres, healthy fats, copper, minerals और विटामिन्स प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि बढ़ते हुए बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। यहाँ मैंने लिया है चॉपर। आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें मैंने डाला है अपने 200 ग्राम Roasted अनसॉल्टेड peanuts और साथ ही साथ 300 ग्राम खजूर। यहाँ खजूर के मैंने बीज निकाल रखे थे। अब इसे हम कोसली ग्राइंड करने वाले हैं। तो ये देखिए हमारा पाउडर कुछ इस तरीके से तैयार होगा। चलिए खोल के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये रहा हमारा पाउडर dates और peanuts का। तो अब इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करने वाले हैं। दोस्तों ये जो recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, इस मिठाई को आप बनाकर महीने भर के लिए रख सकते हैं और गर्मियों में भी इसका सेवन आप कर सकते हैं। और ये बच्चे, बूढ़े, जवान सभी का बहुत फेवरेट स्वीट डिश होने वाला है। तो यहाँ मैंने इसको अच्छी तरीके से हाथों से मसल मसल कर आटे की तरह मांड दिया है। तो ये देखिए खजूर में इतनी बाइंडिंग प्रॉपर्टी थी कि उसने peanuts को भी अपने साथ मिला लिया। तो ये हमने इसकी दो लोइयाँ कट कर ली और इसे मैं दबा दबा कर एक लंबा आकार आकार दे रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने एक लंबा आकार दे दिया। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा। यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो यदि पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ recipe को लाइक एंड शेयर कर दें। तो ये देखिए मेरा ये तैयार हो गया। ये एक बेलन के आकार का मैंने ये तैयार किया है। ये गोलाकार मैंने इसको अच्छी तरीके से कर दिया हाथों की हेल्प से। ये मैंने आपको एक बार फिर से करके दिखाया है।
और ये खाने में ना दोस्तों काफ़ी स्वादिष्ट होता है और कितना अच्छा है ना, आप इसे कभी भी मंचिंग भी कर सकते हो। और रोज़ सुबह आप यदि एक टुकड़ा इसका और एक ग्लास दूध का सेवन करें ना तो काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अब इसमें मैंने Roasted sesame seeds, जिसको कि तिल कहते हैं, उसे मैंने रोस्ट करके रखा था और इसे मैंने चारों तरीके से इसको लपेट दिया है। तिल को आप जानते ही होंगे कि इसमें कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब यहाँ पे मैंने एक स्टिक की हेल्प से बीच में एक इस तरीके से देखिए एक मार्किंग कर ली और एक मैंने गड्ढे सा बना लिया है। इसी तरीके से मैं दूसरी साइड से भी इसको करने वाली हूँ। ये मैंने दबाकर इसको हल्के हाथों से, ये देखिए मैंने बीच में एक होल गैप बना लिया है। अब इसमें मैं वाइट चॉकलेट जो मेल्ट करके रखा था, मैं उसे यहाँ पे इस जो गैप था उसमें मैं फिल कर रही हूँ। दूसरे में भी मैंने यहाँ वाइट चॉकलेट जिसको कि मेल्ट करके रखा हुआ था माइक्रोवेव में थर्टी थर्टी सेकेंड्स के लिए, आप चाहें तो डबल बॉयलर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ वाइट चॉकलेट से मैंने भर दिया। अब यहाँ पे मैंने डार्क चॉकलेट लिया है, इसे भी मैंने मेल्ट करके रखा था और अब इसमें मैं इस तरीके से छोटे-छोटे स्ट्रोक्स बनाऊंगी, जैसा लग रहा है ना कि हम सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे खाने से आप सेहत की सीढ़ियाँ चढ़ते जाएंगे। तो इसी तरीके से मैंने दूसरे साइड में भी इस तरह से डिज़ाइन बना दिया है। अब एक स्टिक की हेल्प से हम ऐसे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया। तो ये खाने में जितना स्वादिष्ट है, देखने में उतना ही ब्यूटीफुल है। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आप देखिए ये मैंने इसको फ्रिज में रखा था 10 मिनट के लिए ताकि ये सेट हो जाए हमारा चॉकलेट और peanuts और खजूर। अब इसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर दिया। आप अपने मनचाहे आकार में इसको कट कर सकते हैं। अब कट करने के बाद इसका हेल्थ बेनिफिट और बढ़ाने के लिए मैंने इसको चारों तरीके से तिल जो रोस्ट करके रखा था उसमें मैंने इसको चारों तरफ से रोल कर दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दो और प्लीज़ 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 चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और ये लड्डू आप ज़रूर बनाओ, ये मिठाई आप ज़रूर बनाओ। इसे आप यदि गोलाकार बनाएंगे तो ये लड्डू बन जाएगा और इस तरह से बनाएंगे तो ये बर्फ़ी भी बन जाएगी। मिठाई सेप आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बाय बाय दोस्तों, फिर मिलती हूँ अगली रेसिपी में। तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू।